Hey friends, welcome to exam partner channel, मेरा नाम प्रविंट सिंग राजपरोहित है और आज अपर बढ़ने वाले हैं advanced data searches का second unit that is graph तो graph को computer के language में कैसे use करना है और उसमें किस तरह की topics होता है आज अपने सब इस सब कुछ वीडियो में देखने वाले हैं चलो बें फिर शुरू करते हैं तो सबसे पहले अपने देखेंगे क्या basic concept of graphs कि graph का basic concept क्या होता है तो इसके लिए सबसे पहले अपना एक point given है क्या लिखा हुआ है graph is a collection of two sets V and E where V is a finite non empty set of vertices and E is a finite non empty set of edges मतलब क्या हुआ graph तुमारा किसा collection है two sets का that is पहला है कौन सा V यानि क्या हुआ vertices दूसरा क्या है E यानि कि edges तो V तुमारा क्या रहेगा finite non empty set of vertices और E रहेगा तुमारा finite non empty set of edges आगे समझ में कि graph के अंदर दो basic चीज़े होती है पहला होता है vertices दूसरा होता है edges ये भी तुमारा finite non empty set होगा और edges भी तुमारा non empty set होगा finite में आगे समझ में अब आते है next point पे क्या लिखा हुआ है vertices are nothing but the nodes in the graph जैसे हमने tree में पढ़ा था कि हमारा सब कुछ nodes के उपर चलता है वैसे ही यहाँ पे graph में हम nodes को क्या बोलेंगे vertices बोलेंगे तो वही लिखा हुआ है vertices are nothing but the nodes in the graph ठीक है अब आते next point पे two edges in vertices are joined by edges इसका मतलब क्या हुआ जब भी vertices को मानलो nodes पकड़ लो आप अगर nodes को में join करना है तो हम क्या करेंगे उसको edge से हम उसको connect करेंगे अगर आपके समने example में इसको explain करूंगा तो आपको clear हो जाएग कि आपना edge याने तो अगर आप देखो कि V1 मेरा क्या हो गया node हो गया V2 मेरा node हो गया और जो even है इसको मैंने connect कर दिया तो इसको मैं बोलूँगा edge यह हो गया vertices 1 यह हो गया vertices 2 आगे समझ में तो अब यह भी जो पूरा लिखा हुआ है इसको मैंने short में लिखा any graph is denoted as G equals to V,E तो graph मेरा किसका set हुआ vertices और edges का अब आते हैं example के उपर तो अगर आप example में देखोगे मेरे यहापे कितने vertices है 6 V1, V2, V3, V4, V5, V6 आगे समझ में अब इन सब को मैं क्या करूँगा connect करूँगा किन से with the help of edges तो यह V1 और V2 को मैंने E1 से connect कर दिया अब V1 और V V3 को E2 से V1 और V4 को E3 से V3 और V2 को E4 से V2, V5 को E5 से V5 और V6 को E6 से और V4 और V6 को मैंने E7 से edges से मैंने connect कर दिया तो यह हरे के लिए आगे मेरी क्या edges आ गई तो अब ना हो मेरा G को शुक्र क्या हो जाएगा V1, V2, V3, V4, V5, V6 यह होगे मेरा vertices का set, comma इसके अंदर आज E3, E4, E5, E6 और E7 तो मेरा graph क्या आगया इसका यह आगया मेरा vertices और edges का graph आगे समझ में simple सा concept अब आता है next topic पे, अब next topic क्या लिखा हो अपने को comparison between graph and tree तो अब यहाँ पे हमको क्या करना है graph और tree का comparison find out करना है कि इसमें common topics क्या है और unique चीज़ क्या है इसके अंदर तो पहला point क्या है it is a non-linear data structures